देवी योग माया अब हमें आपकी आवश्यक्ता है कृप्या दर्शन दे देवी आपको सब ग्यात है कि मैं आपसे क्या कराना चाहता हूँ अब आप मेरा अभिष्ट कार्या पूर्ण कीजिए तुमने कच को देखा है वो कब से मुझे यहीं पुकार रहे है मैं मैंने तो किसी को नहीं देखा उसके इसली के रक्षा तो मात्र योग शक्ती कर रही है और हम महाश्शक्तियों के महारती है मते रावण है हम हमारे समान ना किसी के पास तंत्र शक्ती है ना मंत्र शक्ती तब अबल है हमारे पास महायोगी है हम रावण है हम मते उस रक्षा चक्र को तोड़ना हमारे लिए बहुत ही सहज होगा किसरी तुझे अब मरना होगा वैद्राज जी आपको क्या लगता है पुद्र केशरी की स्थिति अब कैसी है महाराज की स्थिति तो दिन प्रति दिन विगड़ती ही जा रही है अन और जल के बिना देह कब तक साथ दे सकती है जब शरीर में कुछ रहेगा ही नहीं तो श्वास भी कब तक चल पाएंगे हे इश्वर अब आप ही कुछ कीजिए ना हमारे पास तो आप केवल आपका ही सहारा शेष बचा है महाराज कुंजर हम अपने पूरे प्रियास कर रहे हैं जड़ी बूटियों से लेकर तंत्र मंत्र तक सबको प्रयोग में लाया जा चुका है जिनके बल पर मैं ये कह सकता हूँ कि महाराज केशरी को तेरह दिन तक कोई संकट आ ही नहीं सकता बस आप भगवान से प्रात्ना कीजिए कि मारूती शिग्र अति शिग्र आ जाए अम निकुम्बलाय देवी शत्रुगती मंदहे तो हूँ ममकार्य सिद्ध करी करी क्रीम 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 होम थट स्वाहाँ अम निकुम्बलाय देवी शत्रुगती मंदहे तो हूँ ममकार्य सिद्ध करी करीम क्रीम क्रीम होम थट स्वाहाँ ओम्निकूंभलाय देदी शत्रगती मंद हेतोin ममकार सिद्ध करिकरी परद्ध कराये ऑम्हों फार बवाहा ईएक योग चक्र को खंडित करने वाले मंद्र है लगता है कोई केषरी के प्राहिए इन मंद्रों का चाप कर रहा है अ मंकार सिद्ध करिकरी ओम निकुम्बलाय देवी शत्रुगती मंदहे तोहू ममकार्य सिद्ध करी करी क्रेम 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 होम थट स्वाह। ओम निकुम्बलाय देवी शत्रुगती मंदहे तोहू ममकार्य सिद्ध करी करी क्रेम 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 होम थट स्वाह। यह तो रावन है और महाराज के सुरक्षा चक्र को तोड़ने के लिए मंत्रों का जाप कर रहा है यदि सफल हो गया तो बहुत अनर्थ हो जाएगा रावन मेरे पुत्र तुम्हारी मंत्र शक्ति अध्वितिय है लगता है इस बार केस्री अधिक तेर तक इसका सामना नहीं कर पाएगा क्योंकि केस्री इस समय सूखी हुई डाल का फो बुर्जाया हुआ पत्ता है जो तनी खवा लगते ही तूट जाएगा और इसके साथी तूट जाएगी उसकी सासी और ठप धराशाई हो जाएगा पानर कुल का फ्रिक्ष नाश हो जाएगा संपूरने बानेर कुल क्रीम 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 हुम फट पाहा इस अंजना की गती तो बहुत ही अधिक है यदि इसी गती से यह चलती रही तो यह नियत समय से पहले यह गंगोत्री पहुँच जाएगी किसी भी तरह इसकी गती को बाधित करना होगा अरे अंजना तुम इतनी गती से क्यों भाग रही हो मैं तुम्हारे साथ चल ही नहीं पा रही हूँ अच्छा सुनो तो पहले ही बहुत विलम हो चुका है मुझे शीग रही पहुँचना है गंगोत्री अच्छा कुछ पल तो रुख जाओ मुझे बहुत भूक लगी है लो तुम भी थोड़ा खालो फिर साथ में चलते हैं नहीं मैंने तुमको पहले भी बताया है महादेव के अभिशेख से पहले में कुछ ग्रहने करूँगी प्रंट लिया है मैंने अरे बहन प्रंट तुम तब पूरा कर पाओगी जब तुम यहां से गंगोत्री तक जीवित पहुच पाओगी रास्ता बहुत लंबा है और मुझे तो लगता है रास्ते में ही भूके रहने से तुम्हारी शक्ती तूट जाएगी वहां तक पहुची नहीं पाओगी तुम शक्ती मन में होती है शरीर में नहीं तुरीड इच्चा शक्ती हो तो गंगोत्री तो क्या कैलाश परवत पर भी भूके प्यासे रहकर जड़ सकता है मनुश अरे मेरी बहना भगवान स्वहम भी तो आकर नहीं कहे गए कि यहां से गंगोत्री तक भूके प्यासे ही जाना है और तुमने भी सुना होगा कि आत्मा में परमात्मा का वास होता है अगर तुम आत्मा को दुख दोगी तो परमात्मा भी दुखी हो जाएंगे लो कुछ खा लो तो शक्ति बनी रहेगी और परमात्मा भी प्रसंद रहेंगे परमात्मा अन्न जलके नहीं भाव के भूके होते हैं और ना ही वे कभी कुछ कहते हैं किन्तु प्रण मन से होता है आत्मा से होता है और भूक प्यास और बाधाओं जैसी कठिनाईयों से ही तो भक्त की परिक्षा लेते हैं बगवाल यह ऐसे नहीं मानेगी इसके लिए कोई अन्यमार्ग निकालना होगा हाँ मार्ग क्या हुआ कुछ कह रहे थी तुम हाँ हाँ बहन यह मार्ग हम लोग बातों में ऐसे फसे रहे कि हमें दिशा का ज्यान ही नहीं रहा हम गंगोत्री की और नहीं कहीं और ही चले जा रहे हैं जबकि गंगोत्री का मार्ग तो उत्तर दिशा की और है किन्तु हम उत्तर दिशा की और ही तो जा रहे हैं अरे नहीं वही तो मैं कह रही हूँ हम उत्तर की और नहीं पूर्व की और बढ़े जा रहे हैं और गंगोत्री नहीं गया जी पहुँच जाएंगे क्या तुम सत्ति कह रहे हूं मैं क्यों जूट बोलूंगी भला कही बार उस मार्ग से जा चुकी हूं मैं बस इस बार बातों में ऐसी उल्ची कि रास्ता ही भटक गई चलो सही मार्क से चलो नहीं तो और विलंब हो जाएगा चलो चलो जल्दी चलो अंजना अब इस मार्क से न तू गंगोतरी पहुँच पाएगी ना ही तेरा प्रण पूरा होगा तेरा प्रण तूटने का अर्थ है केशरी की मृत्यु किन्तु देवी आप यहां क्यों आई आपके पीछे पीछे मुझे भी यहां आना पड़ा आप तो यहां पुष्पले ले आई थी ना हां मैं यहां पुष्पले ने आई थी किन्तु किन्तु मैंने सुना है कचका स्वर हां मैंने सुना है कचका स्वर तेवी आपके रिदे में कचका स्थान आज भी है इसलिए वो आपको दिखाई दे रहा है उसका स्वर आपको सुनाई दे रहा है हां हां यह कच के हिसर है कच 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 के प्रती ये प्रेम की गाठे आपने बांध रखी है ना अब वो सब धीमे धीमे खोलने वाली है कच तो यहीं है जो बहने देखा था वो ब्राह्म नहीं सत्य था अदे नगू जो यह तो फूंता है स्वास्त लग रहे हैं अर्थाथ मैंने इन्हें चुश्राब दिया था वो आप तूट चुका है हे देवी योग माया अब आपको तामसी माया रचना है हाई ही माया रच हाई हाई हाisations हा स्वास्त हा अा हा ह हा presence कि यासुर फिरा गए पहले भी इन्होंने कच को मारने का प्रयास किया था कि इन्हें दुष्ट अजरों के कारण आज मेरे कच को मुझसे दूर होने के लिए विवश होना पड़ा है यदि ये कच को मार कर प्रदाजी को भस्म नहीं बिलाते तो कच उनके पुत्र नहीं मेरे स्वामी होते इन दुष्टों को तो मैं नहीं छोड़ूंगी नहीं चड़ूंगी में दुष्टों को अढ़ूंगी में में फजिये जुष्टों क्या राद़ूंगी थिए्टों को भर भाला एबुग है कि अ जड़ तो हुग तो हुग तॉ हाँ तॉ ऐद ऐसा यज पार चार कि अज़ जड़ जडिड़ एसा याँ ऐसा कि अज़ के तॉ हुगा स्व जड़ उड़ा हाँ हुगा से हुगाँ हुगा अ धर तॉ तॉवा अ सुन ले ये सारा संसाथ, यदि किसी ने मेरे कज को हाने पहुचाने का प्रायस किया, तो मैं, देव्यानी, ये सौगंद लेती हूगी, वो ब्रमान में कहीं में चुपा हो, मैं उसे जीवित नहीं छोड़ोंगी, मा दलोंगी मैं क्या हो अदेवी? कज को कुछ हो गया क्या? नहीं, मैं अपने कत को कुछ रही होने दूगी, कुछ रही होने दूगी में उन्हें, यदि किसी ने मेरे कज को हाने पहुचान का प्रायस किया, तो मैं उसे जीवेत नहीं चोड़ूंगी नहीं चोड़ूंगी जीवेत देवी इसका अर्थ तो यह हुआ कि आप आज भी कच को अपने रिदय की गहरायों से प्रेम करती हैं आप कच्छ से दूर रहकर भी हर पर कच्छ के विशे में ही सोचती हैं कच्छ मेरा कच्छ मेरा कच्छ कच्छ ओम निकुम्बलाय देवी शत्रुगती मंद हे तो हूं ममकार्य सिद्ध करी करी क्रीम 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 हो फट वाहां धावर तुम उचित नहीं कर रहे हो मेरी योग शक्ती मेरा दपवल जन कल्यान हिद के लिए और जितकी हुई सिद्धिया है तुमने जब किया है जनता पर शाशन करने के लिए उनपे अत्याचार करने के लिए प्राप की है सिद्धिया अब तुम्हें ग्याद होगा कि धर्म बल क्या होता है तुम्हारी तांत्रिक शक्तियां महाराज केश्री को हानी पहुचाए इससे पहले उन्हें मेरी योग शक्ति से टक्राना होगा कच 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 तेवी आप कितना भी छुपाई किन्तु आज आपके मन का प्रेम आपके होड़ों पर आपके होड़ों पर आपके होड़ों आई गया आपका रिदे आज भी कच के लिए ही धेड़कता है आज भी आप कच के लिए ही जी रही हैं लगता है किसी ने तुम्हें विपरीत मार्क बता दिया है क्या आप सच के रहें हम साधू गंगोत्री जाते रहते हैं इसलिए हमें ग्यात है कि जिस मार्क पर तुम जा रही हो वो गंगोत्री नहीं जाता किन्टू आपनी क्या किया आपके श्राप के कारण कच का क्या हाल हुआ है आपको कुछ आभास भी है जे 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 पजरंग बनी क्या हुआ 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 है